आज की जो रेसिपी है ना, वो तो एक एक बच्चे को पसंद आने वाली है और बड़ों को तो डेफिनेटली बहुत पसंद आएगी। और इसे बनाना तो एकदम बच्चों का खेल है। तो एकदम परफेक्ट रेसिपी मैं आपको देने वाली हूँ, बिल्कुल कोई भी गलती नहीं होने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं कि आज की बहुत ही सुपर टेस्टी वाली रेसिपी, बहुत ही सुंदर दिखने वाली रेसिपी को मैंने किस तरीके से बनाया है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगेगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने दो कप लेना है बेसन। बेसन आपको जो बारीक वाला होता है वही लेना है, मोटा वाला बेसन इस्तेमाल नहीं करना है इसको बनाने के लिए, तभी एकदम परफेक्ट बनेगी। उसके बाद ऐड करना है इसमें थोड़ा सा नमक। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और इसको मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा तामझाम इस रेसिपी में बिल्कुल नहीं है और इसे बनाकर आप चार से पाँच महीने आराम से रख सकते हैं। और अब बारी आती है पानी के मेज़रमेंट की। तो दो कटोरी मैंने बेसन लिया है तो पहले एक कटोरी पूरा का पूरा पानी इसमें डाल देंगे। मेज़रमेंट के लिए आप कोई ग्लास, कटोरी, कप किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जिससे आप बेसन लेंगे उसी से आपको पानी भी ऐड करना है। और ये कितना पानी जाएगा वो मैं आपको एकदम प्रॉपर अच्छे से बताती हूँ। और ये रेसिपी ऐसी है ना कि मेरा ये वाला ट्रिक आप आजमाइएगा, आपका बिल्कुल एकदम परफेक्ट बनेगा, कभी भी ख़राब हो ही नहीं सकता है। और अब ये गया दूसरी कटोरी, मतलब दो कटोरी बेसन के लिए दो कटोरी पानी मैंने फुल ये डाल दिया है अभी, और बाद में कितना जाएगा वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो दो कटोरी बेसन के लिए इसमें आपको जो पानी लगेगा ना वो सवा दो कटोरी लगेगा। मतलब दो कटोरी बेसन है तो दो कटोरी फुल फुल पानी डाल दीजिए, उसके बाद आधे का आधा पानी और डाल दीजिए और इसको मिक्स कर लीजिए। बस आपका ये जो बैटर है बिल्कुल तैयार है, एकदम परफेक्ट है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत मैटर करती है इस रेसिपी को एकदम परफेक्ट वे में बनाने के लिए। तो इसका घोल देखिए किस तरीके से गिर रहा है, ये आप ध्यान से देखिए, बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। और बूंदी बनाने में ना ये बहुत ही ज़रूरी होता है। वैसे बूंदी की ना मैंने मतलब बहुत सारी रेसिपीज़ अपलोड की है, बूंदी की कढ़ी, मीठी बूंदी, बूंदी के लड्डू, मतलब बहुत सारे बूंदी के रायते वगैरह सब कुछ डाला है। तो सारी रेसिपी मैं आपको प्रॉपर अच्छे से दी है, फिर भी मैंने इसमें आपको बता दिया है ताकि कोई गलती ना हो। तो अब ये जो बैटर है ना, इसको हम दो हिस्सों में कर लेते हैं क्योंकि इसको हम कलरफुल बनाने वाले हैं, तो थोड़ा सा इसमें हम कलर ऐड करने वाले हैं। बाकी अगर आपको कलर नहीं पसंद है तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप भी कलर डालें, बिना कलर के भी आप इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ग्रीन कलर ऐड किया है क्योंकि कलरफुल थोड़ा सा ज़्यादा ही अच्छा लगता है और त्यौहार वगैरह पे तो चलता ही है इतना, और बच्चों को भी अच्छे लगते हैं कलरफुल वाली चीज़ें। तो अब इसे हम प्रॉपर अच्छे से मिला देते हैं। और ये देखिए कलर कितना प्यारा आ गया है ना। तो बस इसी तरीके से आप चाहें तो चार से पाँच कलर भी ऐड करके अलग-अलग कलर बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है वो भी। तो ये हमारा हो गया। अब जो थोड़ा सा बैटर मैंने अलग रखा हुआ है ना, उसमें येलो फूड कलर ऐड कर देते हैं।
क्योंकि इसमें हल्दी वगैरह बिल्कुल ऐड नहीं की है। और हल्दी डालकर अगर आप इसे बनाते हैं ना तो इसका जो कलर है थोड़ा सा जैसे रेड लगने लगता है। तो इसीलिए मैंने फूड कलर का इस्तेमाल किया है। बाकी आप इसमें चाहें तो थोड़ी सी हल्दी ऐड कर सकते हैं। मैंने हल्दी इसमें बिल्कुल नहीं डाली है। और ये कलर भी हमारा बिल्कुल अच्छा लग रहा है ना, येलो और ग्रीन बहुत प्यारा लग रहा है कलर। और ये बूंदी जो है ना, इसकी रेसिपी एकदम परफेक्ट है। बहुत सारी रेसिपीज़ मैंने बनाई भी हैं और हमारी जो बूंदी बनती है ना, बिल्कुल गोल गोल बनती है। इसमें तो मैं एकदम एक्सपर्ट हो चुकी हूँ बूंदी में। तो देखिए, और ये मैंने ना बहुत लोगों को सिखाया भी है। तो अब इसको फ्राई करने के लिए तेल को आप पहले काफ़ी अच्छा गर्म कर लीजिए और उसके बाद ये जो झारा मिलता है ना, ये बहुत ही पुराना झारा मेरे पास है। अब तो बहुत ही अच्छे अच्छे झारे आपको मार्केट में मिल जाएंगे। या फिर जो पूड़ी छानने वाला झारा होता है, छन्नी जिसको बोलते हैं, आप उसमें भी बना सकते हैं। उसमें भी मैंने बनाकर कई सारी वीडियो में दिखाया है। और उसके बाद फिर आपको क्या करना है, जब आप बूंदी को डालिए तो तेल उस समय पे एकदम अच्छा गर्म होना चाहिए। गैस की फ्लेम को हाई कीजिए और जैसे झारा हटाइए ना तो इस टाइम पे मीडियम कर दीजिए और फिर इसको इस तरीके से चला दीजिए ताकि ये हर तरफ से बढ़िया से अच्छे से फ्राई हो जाए। और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये बूंदी ना बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाती है। तो देख सकते हैं ना कि कितनी ज़्यादा ये सुंदर लग रही है, एकदम गोल गोल ना तो कहीं से पूंछ ऊँछ कुछ भी इसकी नहीं निकली है, बिल्कुल मोती जैसे ये बूंदियाँ बनकर तैयार हो गई हैं, जो कि बहुत ही प्यारी लग रही हैं। एकदम गोल गोल बूंदी बनी हुई है ना, फूली फूली, देख सकते हैं आप। तो सेम इसी तरीके से जो येलो कलर वाला है इसको भी फ्राई कर लेते हैं। दोनों का तरीका सेम है। जैसे इस टाइम पे डाल रहे हैं ना तो इस टाइम पे गैस की फ्लेम को हाई कर दीजिएगा और जैसे ही ये झारा हटाइएगा तुरंत मीडियम कर दीजिएगा, जिससे कि बूंदी जले नहीं। और जब आप बूंदी को डालते हैं तो उस टाइम पे हाई रखना ज़रूरी होता है, नहीं तो अगर तेल ठंडा रहेगा, टेम्परेचर डाउन रहेगा तो ये आपस में चिपक जाती हैं, बूंदियाँ चपटी भी बनती हैं। और अगर आपका घोल बिल्कुल अच्छे से तैयार नहीं है, पतला है या बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, तो उससे भी आपकी बूंदी अच्छी नहीं बनेगी। तो बूंदी बनाने में जो जो बातें जितनी ज़रूरी थी वो सारी मैंने आपको बता दी। अब आप सारी चीज़ों को ध्यान में रखिएगा और बूंदी को बनाइएगा अपने घर पर, एकदम परफेक्ट बनेगी। तो चाहे तो इस तरीके से भी छान सकते हैं। और ये दोनों की जो कलर वाली बूंदियाँ हैं बढ़िया सी मैंने बना ली है और इसे बनाकर ना आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। और ये देखिए क्या मस्त एकदम गोल गोल बनी हुई है ना, देख सकते हैं, एकदम फूली फूली सी। तो हमारी बूंदियाँ दोनों कलर वाली बढ़िया से फ्राई हो चुकी हैं। तो इसको मैंने साइड में रख दिया है और अब यहाँ पर थोड़ा सा तेल और ऐड किया मैंने और उसके बाद ये मूंगफली को भी फ्राई कर लेते हैं। बहुत लोगों को मूंगफली नहीं पसंद होता है तो कोई बात नहीं, आप इसको स्किप कर दीजिएगा। और इसमें आप काजू बादाम किशमिश वगैरह भी फ्राई करके ऐड कर सकते हैं। बट ये मैं बहुत ही सिंपल वाली रेसिपी आपको दे रही हूँ, क्योंकि इसके ना बहुत सारे कमेंट्स मुझे मतलब आज से नहीं आ रहे हैं, लगभग साल भर से आ रहे हैं। बट मैं थोड़ा सा आज आज कल <laughs> करके बनाते बनाते इतना टाइम हो गया।
उसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी करी पत्ते को भी मैंने धीमी आंच पर इस तरीके से तेल में फ्राई कर लिया है। ये भी बहुत अच्छा लगता है। और अब सारी चीज़ों की मिक्सिंग की बारी आती है, क्योंकि सब कुछ तो अच्छे से फ्राई हो चुका है, तैयार हो ना। तो चलिए अब इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे, क्योंकि नमक बूंदी में मैंने बहुत ही थोड़ा सा डाला था। काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देते हैं, भुना जीरे का पाउडर ऐड करेंगे, काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, चाट मसाला ऐड कर देते हैं, आप थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद जो मूंगफली को फ्राई किया है ये ऐड कर देते हैं और उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो उस, अगर आप नमकीन की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं ना, तो मैंने बहुत सारी नमकीन अपने चैनल पर बनाकर अपलोड करी हुई है, जो कि अलग अलग वैरायटी की है, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही आसान तरीके से मैंने बनाया है। और ऐसी ऐसी नमकीन भी मैंने बनाई है जो कि मार्केट में आपको बहुत ही महंगी मिलती है और घर पर बहुत ही कम सामान के साथ आप इसे बना सकते हैं। और ये वाली नमकीन ना बहुत मस्त लगती है चाय के साथ, आप एक बार इसको बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि ये आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिएगा और ट्राई भी कीजिएगा, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। और देख सकते हैं ना कि ये कलरफुल जो नमकीन है ना कितनी बढ़िया लग रही है। तो किसी भी एयर टाइट डब्बे में इसको स्टोर कीजिए और बस चाय के साथ एंजॉय कीजिए। तो रेसिपी आपको कैसी लगी बताना चाहते हैं तो आप मुझे बताइएगा, नहीं बताना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, आप इसे ट्राई कीजिएगा और एंजॉय कीजिएगा। हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। Bye bye.